संपूर्ण राजस्थान को कवर करते हैं हम। राजस्थान की हर खबर देखते रहिए DPK news पर।
नमस्कार, स्टेट न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ हर्ष चौधरी। बुलेटिन की शुरुआत करने से पहले एक नजर बुलेटिन की अहम सुर्खियों पर। सुप्रीम कोर्ट ने नूपुर शर्मा को कहा, पैगंबर पर टिप्पणी के लिए नूपुर शर्मा को टीवी पर पूरे देश से मांगनी चाहिए माफी। जुलाई से प्लास्टिक थैली बैन को लेकर अनूपगढ़ नगरपालिका में बैठक का हुआ आयोजन। प्रतापगढ़ में अराजक तत्वों ने वाहन में लगाई आग, कार व बाइक जलाकर हुई राख। और खबरें विस्तार से। पैगंबर पर टिप्पणी मामले में बीजेपी से निलंबित प्रवक्ता नूपुर शर्मा को सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को कड़ी फटकार लगाई। कोर्ट ने कहा कि उनकी टिप्पणियों ने खाड़ी देशों में भारी गुस्सा पैदा किया और देश में विरोध प्रदर्शन को जन्म दिया है। कोर्ट ने कहा कि नूपुर शर्मा को पूरे देश से माफी मांगनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि देश में जो हो रहा है उसके लिए वो अकेले ही जिम्मेदार है। मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमने इस पर बहस देखी कि उसे कैसे उकसाया गया, लेकिन जिस तरह से उसने यह सब कहा और बाद में कहा कि वो एक वकील है, ये शर्मनाक है। उन्हें पूरे देश से माफी मांगनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट नूपुर शर्मा की उस याचिका पर प्रतिक्रिया दे रहा था जिसमें उन्होंने ये मांग की थी कि उनके खिलाफ दर्ज सभी एफआईआर को दिल्ली स्थानांतरित कर दी जाए। कोर्ट ने शर्मा की याचिका पर सुनवाई करने से इनकार कर दिया, जिसके बाद उसने उनके वकील को यह याचिका वापस लेनी पड़ी। सुनवाई के दौरान नूपुर शर्मा की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता मनिंदर सिंह ने कहा कि उन्हें धमकियों का सामना करना पड़ रहा है। इस पर कोर्ट ने कहा कि उन्हें धमकियों का सामना करना पड़ता है या वह सुरक्षा के लिए खतरा बन गई है। जिस तरह से उन्होंने पूरे देश में भावनाओं को भड़काया है, देश में जो हो रहा है उसके लिए यह महिला अकेले जिम्मेदार है। कोर्ट ने कहा कि उनकी टिप्पणी ने उनके अड़ियल और अहंकारी चरित्र को दिखाया है। खबरों में बात करेंगे अनूपगढ़ की, जहां नगरपालिका अनूपगढ़ में भारत सरकार द्वारा जारी नोटिफिकेशन द्वारा 1 जुलाई से प्लास्टिक थैली बैन को लेकर नगरपालिका प्रांगण में बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में अनूपगढ़ शहर के सभी दुकानदार यूनियन के अध्यक्ष, पार्षद, पत्रकारों से मीटिंग में नगरपालिका ईओ लाजपत राय बिश्नोई ने समझाइश करते हुए कहा कि भारत सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन की पालना करने में शहर के सभी दुकानदार अपना सहयोग करें। वह इसके सतह भी उन्होंने कहा कि शहरवासियों को बाजार में आते समय अपने साथ कपड़े का थैला जरूर लेकर आएं ताकि प्लास्टिक थैली के कचरे से बचा जा सके, जिससे वातावरण शुद्ध हो व आपका शहर साफ सुथरा हो, सुंदर हो सके।
द्वारा आज समस्त जो अपने अध्यक्ष हैं विभिन्न प्रकार की यूनियंस के, उनको आमंत्रित किया गया और उनके साथ भारत सरकार का जो ये परिपत्र है इसके रिगार्डिंग उनको सूचना दी गई, समझाइश की गई है और उनको ये कहा गया है कि जो भारत सरकार के द्वारा जो सिंगल यूज प्लास्टिक उसको बैन किया गया है उसको 100% पालना करनी है और यदि इसकी पालना नहीं होती है तो नगर पालिका इसमें स्ट्रिक्ट एक्शन भी लेगी।
सेंटर के पास अभी तक कोई विकल्प नहीं आया। अभी थोड़ा टाइम चाहिए व्यापारियों को। अगर सरकार चाहे तो थोड़ा टाइम देकर विकल्प लाकर ये बंद हो सकता है।
आपका क्या सहयोग रहेगा इसमें?
हमारा पूरा सहयोग है साहब, तन मन से सहयोग है। जैसे सरकार चाहेगी वैसे चलेंगे हम।
बारां से खबर, जहां छीपा बड़ौद में उदयपुर के बहुचर्चित कन्हैया लाल हत्याकांड के विरोध में भाजपा समेत व्यापारिक संगठनों के आह्वान पर कल आधे दिन के लिए बाजार पूर्ण रूप से बंद रखा गया। भाजपा कार्यकर्ता समेत कस्बे के सभी व्यापारियों ने अपने प्रतिष्ठान बंद रख राज्य में हुई आतंकी घटना पर आक्रोश जताया। वहीं धारा 144 के चलते पुलिस प्रशासन भी पूरी तरह से मुस्तैद नजर आया। सूरतगढ़ से खबर, जहां आर्मी क्षेत्र में छत से गिरने से एक मजदूर की मौत हो गई। दरअसल अन्य मजदूर उसे यहां ट्रॉमा सेंटर लेकर पहुंचे, जहां चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। जानकारी के अनुसार आर्मी क्षेत्र में बरडीही बरवासनी बिहार निवासी 26 वर्षीय अरविंद पुत्र दसोदास 2 माह से एक भवन में फर्श रगड़ाई का कार्य कर रहा था। उसके साथ मजदूर राज बहादुर व राजपाल भी काम करते हैं। गुरुवार रात्रि को करीब 10 बजे तीनों मजदूरों ने खाना खाया। उसके बाद राज बहादुर व राजपाल छत पर सोने चले गए। शुक्रवार सुबह करीब 5 बजे राज बहादुर उठकर नीचे जाने लगा तो उसने अरविंद को छत से नीचे गिरते हुए देखा। इसके बाद उसे यहां ट्रॉमा सेंटर लेकर गए, जहां चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। इसके बाद शव को सीएचसी की मोर्चरी में रखवाया गया। पावटा से खबर, जहां निकटवर्ती ग्राम पंचायत पंडितपुरा के गांव रामपुरा में राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय की 10वीं कक्षा का परीक्षा परिणाम खराब आने पर नाराज जनप्रतिनिधियों व ग्रामीणों ने शुक्रवार को विद्यालय के बाहर धरना प्रदर्शन करते हुए शिक्षकों व शिक्षा विभाग के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। ग्रामीणों ने अध्यापकों पर विद्यालय में छात्र छात्राओं के अध्यापन में लापरवाही बरतने, शिक्षकों का सही समय पर विद्यालय न आना, विद्यालय में अनुशासनहीनता व परिजनों के साथ शिक्षकों का दुर्व्यवहार सहित विद्यालय में व्याप्त विभिन्न समस्याओं से छात्र छात्राओं के भविष्य पर पड़ने वाले बुरे असर को देखते हुए जनप्रतिनिधियों व ग्रामीणों ने पावटा तहसीलदार मुकेश अग्रवाल को ज्ञापन सौंपते हुए 10वीं का परिणाम अपेक्षाकृत नहीं रहा, यह बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ बताया। शिक्षक समय से विद्यालय नहीं आते हैं, बच्चों की पढ़ाई पर ध्यान नहीं देने का आरोप भी लगाया है, इसलिए विद्यालय स्टाफ को बदलने की भी मांग की गई। बाद में जनप्रतिनिधियों व ग्रामीणों ने पावटा तहसीलदार मुकेश अग्रवाल, एसबीओ सुरेश चंद्र कसाना के आश्वासन पर धरना समाप्त किया।
उत्तर प्रदेश के कुशीनगर से खबर, जहां विकासखंड नेबुआ नौरंगिया चिकित्सा प्रभारी मंतोष कुमार की अध्यक्षता में संचारी रोग नियंत्रण अभियान को लेकर अभियान रैली निकाली गई। रैली को ब्लॉक प्रमुख प्रतिनिधि शेषनाथ यादव ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। रैली के बाद नेबुआ नौरंगिया चिकित्सा प्रभारी मंतोष कुमार की अध्यक्षता में विविध कार्यक्रम संपन्न हुए। इस दौरान लोगों को संचारी रोग के नियंत्रण के लिए शपथ भी दिलाई। नेबुआ नौरंगिया चिकित्सा प्रभारी मंतोष कुमार ने बताया कि विशेष संचारी रोग नियंत्रण अभियान हर जगह चलाकर लोगों को जागरूक किया जा रहा है। इस दौरान वेक्टर जनित रोग जैसे मलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया की रोकथाम के लिए कई कार्यक्रम भी आयोजित किए जा रहे हैं। आगरा से खबर, जहां जीएसटी की 5वीं वर्षगांठ पर ताज नगरी आगरा में जीएसटी कार्यालय पर एक कार्यक्रम का आयोजन किया, जिसमें शहर के ज्यादातर व्यापारियों को बुलाया गया और जीएसटी के फायदे के बारे में विस्तृत रूप से चर्चा की गई। 5 साल पहले आज ही के दिन जीएसटी लागू की गई थी। जीएसटी की 5 साल पूरे होने पर शुक्रवार को आगरा के सूरसदान व जीएसटी कार्यालय पर एक कार्यक्रम का आयोजन किया, जिसमें जीएसटी विभाग के अधिकारियों के द्वारा शहर के व्यापारियों से जीएसटी पर विस्तृत रूप से चर्चा की गई और उनको विभाग के अधिकारियों को सम्मानित भी किया गया।
सर परिचय दीजिए।
मैं भवन मीना, मैं यहाँ एडिशनल कमिश्नर हूँ सीजीएसटी आगरा से।
अच्छा, जीएसटी की 5वीं वर्षगांठ मनाई जा रही है, किस तरीके के कार्यक्रम किए गए हैं आगरा कार्यालय में, क्या है?
आज जीएसटी के 5 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में हम जीएसटी डे मना रहे हैं और इस जीएसटी डे को मनाने में हमने सभी हमारे जो जीएसटी में हमारे ऑफिसर्स के अलावा, जो हमारे डिपार्टमेंट के अलावा जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, जैसे कि हमारे जो विभिन्न व्यापार मंडल हैं, जो व्यापारीगण हैं और जो जितने भी टैक्स एसोसिएशंस हैं और जो हमारे अधिवक्ता लोग हैं और सभी लोगों को हमने आज यहाँ से आमंत्रित किया है। और इसको आमंत्रित करके इतने बड़े स्केल पे मनाने का हमारा जो उद्देश्य है वो ये है कि हम उन सभी का जो पिछले 5 साल की जो हमारी यात्रा रही है जीएसटी में, उसमें उनका जो योगदान है उसको हम आज यहाँ पे उनको एक्नॉलेज करना चाहते हैं और साथ में हम आगे के लिए उनको ये विश्वास दिलाना चाहते हैं कि इसी तरह जो हम आगे भी उनके साथ रहेंगे और इस जो जीएसटी का जो एक ये जो नया टैक्स सिस्टम है इसको और आगे अगली ऊंचाइयों पर ले जाते रहेंगे और इसको हम देश की जो वित्त व्यवस्था है उसके अंतर्गत जो ये अभूतपूर्व रिफॉर्म है इसको आगे, जिसका उद्देश्य जो है कि पूरा कास्केडिंग इफेक्ट कम हो और इसका जो देश का पूरे देश का जो इंटीग्रेशन हो टैक्सेशन सिस्टम का, उसको आगे बढ़ाते रहेंगे।
सर, अभी भी कुछ व्यापारी ऐसे हैं जो जीएसटी से बचते हुए दिखाई देते हैं, उनको जागरूक करने के लिए भी कुछ इस कार्यक्रम में बात कही गई है।
हम जो व्यापारी हैं जो इस अभी भी जिनके अंदर कोई संशय है, संकोच है, उनको हम समय समय पर अवेयर करने के लिए सेमिनार्स भी आयोजित करते हैं और हमने यहाँ टैक्स कैंप भी लगा रखे हैं जो और वेबिनार भी हम आयोजित करते हैं, जिसमें किसी भी टैक्स व्यापारी को कोई भी बात की कोई हिचकिचाहट है या उसकी उसको कोई सूचना चाहिए तो वो हम बराबर ले जाते रहते, उनको देते हैं। और हम एक ये है कि हम एक इस उद्देश्य के साथ चल रहे हैं कि किसी में किसी भी तरह का कोई टैक्स का कोई बहना हो, सब लोग साथ चलें, अपना जो ड्यू टैक्स है वो दें और उसके इसी रिफॉर्म को हम आगे बढ़ाते रहें।
खबरों में बात करेंगे जोधपुर की, जहां जिले के फलोदी उपखंड अधिकारी को ज्ञापन देकर पट्टासुदा जमीन पर अतिक्रमण करने का प्रयास व अतिक्रमण हटाने पर मारपीट और झूठे लज्जा भंग के मामले में दर्ज करवाने की जांच करवाने की मांग की गई। ज्ञापन में मांग है कि रामस्वरूप पुत्र किशनलाल व रामगोपाल पुत्र किशन गोपाल रंगा का एक पट्टासुदा भूखंड धोलावाला इंदिरा कॉलोनी में स्थित है। भूखंड पर मोहल्लेवासियों के द्वारा आए दिन नए नए हथकंडे अपनाते हुए इस भूखंड पर अतिक्रमण करने का प्रयास किया जा रहा है। प्लाट मालिकों के वारिसान रमेश रंगा पुत्र रामस्वरूप रंगा और कन्हैया रंगा पुत्र रामगोपाल रंगा अपने रिश्तेदारों के साथ अपने प्लॉट पर नाजायज रूप से किए गए अतिक्रमण हटाने गए तो नए सामाजिक तत्वों ने उनके साथ मारपीट और बदसलूकी की। इन्होंने त्वरित कार्रवाई कर पुलिस थाना फलोदी में इसकी सूचना दी तो पुलिस ने दो व्यक्तियों को शांति भंग के आरोप में गिरफ्तार किया।
हमने पुष्करना नवयुवक मंडल की तरफ से एसडीएम साहिबा को ज्ञापन दिया है। जो पूर्व में ये घटना हुई थी इंदिरा कॉलोनी के मधु मेडिकल केयर के पीछे, उसमें प्लॉट पर अवैध रूप से अतिक्रमण करने की कोशिश की जा रही है और जब भूखंड मालिक हमारे पुष्करना बंधु वहाँ पर गए तो उनके साथ में मारपीट की गई, अभद्रता की गई और इन सब के बाद उन पर झूठे लज्जा भंग के मुकदमे दर्ज करवाए गए हैं। इनके खिलाफ हमने एसडीएम को सूचित करवाया है और उनसे आग्रह किया है कि अब नए सिरे से जो भी होना तो वो प्रशासन की निगरानी के अंदर इनको अतिक्रमण को हटाया जाए और इनको इनकी पोजीशन दिलवाई जाए।
प्रतापगढ़ के नगर कोतवाली के भूमाफियाओं व चौकी अंतर्गत राजगढ़ गांव में बीती रात अज्ञात अराजक तत्वों द्वारा आग लगाने के चलते अल्टो कार व अपाची बाइक पूरी तरह जलकर राख हो गई। दुर्गा देवी पत्नी स्वर्गीय रमाकांत मिश्रा निवासी राजगढ़ की कार और बाइक बीती रात को अराजक तत्वों द्वारा आग के हवाले कर दी, जिससे दोनों वाहन पूरी तरह से जलकर राख हो गए। घटना बीती रात लगभग 2 बजे की है। घर के सभी परिजन सो रहे थे, तभी टायर फटने की आवाज आई तो बाहर निकलते देखा तो कार व बाइक में भीषण आग लगी हुई थी, जिसमें टायर फट रहे थे। हल्ला गुहार सुनकर आसपास के लोग इकट्ठा हो गए और आनन फानन में बाल्टी से पानी भर भर कर आग को बुझाने की कोशिश की, लेकिन आग पर काबू नहीं पाया जा सका। उत्तर प्रदेश के जनपद कासगंज में समाजवादी पार्टी के जिला कार्यालय पर उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव का जन्मदिवस सपा कार्यकर्ताओं ने धूमधाम से मनाया।
आपको बता दें, जिला कार्यालय उर्मिला पैलेस बिलराम गेट पर समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं पदाधिकारियों ने सपा सुप्रीमो का जन्मदिवस केक काटकर बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया। इस दौरान सपा जिला अध्यक्ष देवेंद्र यादव ने कहा कि हम ईश्वर से कामना करते हैं कि राष्ट्रीय अध्यक्ष की दीर्घायु करे ताकि अध्यक्ष गरीब, पीड़ित, शोषित सभी की मदद करते रहे।
अध्यक्ष जी, आज सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का जन्मदिन मनाया जा रहा है, किस तरीके से मना रहे हैं?
देखिए, आज समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय अखिलेश यादव जी का जन्मदिन समाजवादी पार्टी के लोग, समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता, समाजवादी पार्टी के पदाधिकारी, समाजवादी पार्टी का संगठन सभी मिलकर उनके जन्मदिन की शुभकामनाएं कर दे रहे हैं और ईश्वर से कामना करते हैं उनकी हजारों साल की उम्र बढ़े, जिससे कमजोर, गरीब, अल्पसंख्यक सभी समाज के लोगों की आवाज़ को आगे बढ़ाने का काम करें। और आज सभी समाजवादी पार्टी के लोगों ने संकल्प लिया है कि जहाँ जहाँ भी किसी पार्टी द्वारा लोगों को सताया जाएगा, परेशान किया जाएगा, अराजकता का वातावरण किया जाएगा, वहाँ समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता जाकर उनके दुख दर्द में शरीक होंगे, उनकी आवाज़ को बढ़ाने का काम करेंगे और उनकी मदद करने का काम करेंगे। इसलिए आज सभी लोगों ने बड़े धूमधाम से उनके जन्मदिन को मनाया है और ऊपर वाले से यही कामना करते हैं कि उनकी दीर्घ आयु हो, लंबी आयु हो, जिससे इस देश का हित बने, देश में कमजोर लोगों की आवाज़ को आगे बढ़ाने का मौका मिले। यही हमारा।
बहराइच के दरगाह थाना की पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने 3 शातिर हाईवे मोबाइल चोर गैंग का खुलासा किया। इस संबंध में जानकारी देते हुए अपर पुलिस अधीक्षक नगर कुंवर ज्ञानंजय सिंह ने बताया कि इन चोरों के द्वारा हाईवे पर खड़ी गाड़ियों से मोबाइल चोरी की वारदात को अंजाम दिया था। अक्सर जो लोग गाड़ियों में फोन भूल जाते थे या जो गाड़ियों में फोन रखकर सो जाया करते थे, तब इनके द्वारा मोबाइल चोरी की घटना को अंजाम दिया जाता था। जब ये चोरी की वारदात को अंजाम देने जा रहे थे तभी पुलिस द्वारा चेकिंग अभियान चलाया जा रहा था। पुलिस चेकिंग संदिग्धों को रोकी तो इनकी तलाशी ली, उनके पास से कई मोबाइल बरामद हुए, जिसकी निशानदेही और पुलिस ने इसके पास से 30 चोरी के मोबाइल बरामद किए, जिसमें से 3 शातिर चोर भी पकड़े गए।
जनपद बहराइच में दरगाह शरीफ थाने पुलिस को आज इंस्पेक्टर मनोज के नेतृत्व में सीओ सिटी विनय द्विवेदी के नेतृत्व में सफलता हाथ लगी है, जिसमें जनपद बाराबंकी से लेकर कानपुर के बीच में ट्रकों से चोरी किए जाने के अनेकों वारदात में 30 मोबाइल जो है रिकवर किए गए हैं, जिसमें 3 व्यक्तियों को पुलिस ने पकड़ा है। जावेद, इमरान और इकराम कुरैशी नाम के 3 व्यक्ति हैं, जिसमें इमरान जो है इनका लीडर है और उसने इन दोनों लड़कों की मदद से चोरी की घटना कराई, जिसमें 30 मोबाइल रिकवर हुए हैं।
और इनके गिरफ्तार करके जेल भेजा जा रहा है। साथ ही साथ इनके और भी साथियों की तलाश की जा रही है। साथ ही साथ और वारदातों से इनसे पर्दा उठाने की कोशिश की जा रही है।
सर, इन तक के पुलिस टीम पहुंची कैसे, क्योंकि शातिर तरह के ये।
सामान्य रूप से हम लोग जो है वाहनों की चेकिंग करते रहते हैं और उस चेकिंग के दौरान एक व्यक्ति पकड़ा गया जिसके पास से कुछ मोबाइल मिले। उसके बाद से जब ट्रेस किया जाने लगा तो 3 व्यक्ति और 30 मोबाइल मिले।
इसी के साथ बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।